आप देख रहे हैं Global India TV.
आदिवासी अंचल की परंपरा और संस्कृति को सौ साल से जीवंत रखते आ रहे रायबुदलिए इन दिनों डही अलीराजपुर क्षेत्र में नर्मदा तटों पर विचरण कर रहे हैं। वैसे इस बार डही भगोरिया में रायबुदलिए नहीं आए। ऐसे में क्षेत्र के कई गाँव के ग्रामीण मन्नतधारी राय बुदलियों का नृत्य देखने 15 किलोमीटर दूर वालपुर भगोरिया में पहुँचे थे। कोरोना काल में 2020 और 2021 के साथ ही वर्ष 2022 में जब राय बुदलिए धार अलीराजपुर ज़िले के भगोरिया में नहीं आए तो परंपरा के लुप्त होने की बात सामने आई। लेकिन खुशी तब हुई जब 2023 के पिछले भगोरिया में राय बुदलियों ने का झुंड डही और वालपुर पहुँचा, लेकिन इस बार वो डही नहीं आए तो भगोलिया की रंगत में उनकी कमी महसूस हुई। ऐसे में जब क्षेत्र के ग्रामीणों को पता चला कि निकटवर्ती वालपुर के भगोरिया में राय बदुलिए आए हैं तो सैकड़ों ग्रामीण वहाँ पहुँचे। आकर्षक वेशभूषा में उनका नृत्य देखकर लुत्फ उठाया। सिर पर मोर के पंख बने मुकुट पहने और कमर में सूखी आल तुमड़ी से बने ढूंढ और पैरों व कमर में घुंघरू बांधे समूह में नाचते गाते राय बुदलिए के साथ बायर महिला के स्वांग रचे आदिवासी पुरुष के समूह ने समा बांधा। गौरतलब हो कि भगोरिया व होली पर्व के साथ कई अनूठी परंपराएँ भी जुड़ी हैं। इन्हीं परंपराओं में एक है राय बुदलिए, जो धार अलीराजपुर और बड़वानी ज़िले में भगोरिया को लेकर होली और रंग पंचमी तक आकर्षक स्वरूप और स्वांग रचकर पहुँचते हैं। उनके आने से लोक संस्कृति और फाग उत्सव का मज़ा बढ़ जाता है। क्षेत्र में बह रही नर्मदा नदी के दक्षिणी छोर पर बड़वानी ज़िले की सीमा स्थित है और इस सीमा में बड़वानी ज़िले के कई गाँव नर्मदा पट्टी से लगे हुए हैं। ऐसा ही गाँव है भादल। यहाँ के राय बुदलिए काफ़ी मशहूर हैं। ये मन्नतधारी राय बुदलिए भगोरिया के दौरान डही और वालपुर क्षेत्र में आते हैं और होली पंचमी और सप्तमी तक घर से बाहर रहते हुए नर्मदा किनारे विचरण करते हैं और खुले में सोते हैं। विशेष रूप धारण किए और स्वांग रचने वाले राय बुदलिए काफ़ी आकर्षक दिखते हैं। ऐसा करने के पीछे उनकी मान्यता है कि इससे वो जहाँ जहाँ भी जाते हैं, उस गाँव में विपदा नहीं आती और खुशहाली बनी रहती है। राय बुदलिए दिन भर भूखे रहकर सामूहिक रूप से फगुनी गीत गाकर नृत्य भी करते हैं। सूर्यास्त के बाद भोजन करते हैं और रात जंगलों में बिताते हैं। अपने मूल गाँव भादल से राय बुदलिए मन्नत लेकर निकले तो सप्तमी तक नर्मदा तट पर विचरण करेंगे। डही से Global India TV के लिए चंद्रशेखर शर्मा की रिपोर्ट।